Brought to you by TechnoSpark 20 series smartphones.
I'm superhuman.
Bharatiya Janata party के वर्तमान सांसद सतना लोकसभा सीट से और साथ ही में bjp उम्मीदवार Ganesh Singh, आप चार बार के सांसद हैं। आपको लगता है कि 20 साल एक लंबा कार्यकाल होता है और जब पांचवी बार आप उम्मीदवार बने हैं तो आपके 20 सालों के कार्यकाल का लेखा जोखा कहीं जनता के मन में एक रहेगा, एक सवाल रहेंगे, और क्या वो एक एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर जो होता है वो इस बार के चुनाव में कहीं भारी तो नहीं पड़ेगा?
सेवा के मेरे 20 साल पूरे हुए और मैंने उसी हिसाब से काम किया है। कोई भी ऐसा व्यक्ति मुझे मेरे लोकसभा क्षेत्र का ऐसा नहीं मिलेगा आपको जो ये कह दे कि Ganesh Singh के पास हम गए तो मिले नहीं, हमारा काम नहीं किया। जो हमारी क्षमता है उसके आधार पर उनकी हमने मदद की। हमारा पूरा सिस्टम 24 घंटे वर्किंग में रहता है और पूरी ईमानदारी के साथ सेवा करते हैं। सतना जिला हमारा पिछड़ा हुआ जिला था, इसको धीरे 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 हमने विकसित जिला की श्रेणी में लाके खड़ा किया है। भारत सरकार, राज्य सरकार की सारी योजनाएं, जितनी भी महत्वपूर्ण योजनाएं हैं, उनको लाने का यहाँ पर प्रयास किया है। वो मूर्त रूप उनको देने में लगे हुए हैं। मुझे नहीं लगता कोई एंटी इनकम्बेंसी नहीं है। अब कुछ अलग लोग हैं जो नैरेटिव इस तरह का फैलाते रहते हैं, लेकिन मुझे तो जनता की तरफ से कहीं ऐसा कोई जवाब नहीं मिला।
अभी हाल ही में जब विधानसभा चुनाव हुए थे तब आप उम्मीदवार भी थे, सिद्धार्थ कुशवाहा कांग्रेस से उम्मीदवार थे, तब आपको हार का मुंह देखना पड़ा था। कुछ महीनों बाद ही लोकसभा चुनाव हो रहे हैं, तो जनता इस बार पिछले नतीजों को रिपीट ना करे, ऐसा क्यों लगता है आपको?
देखिए, विधानसभा के चुनाव में मुझे अचानक मैदान में उतरना पड़ा और ये शहरी विधानसभा सीट थी और स्वाभाविक है हर मतदाता चाहता है कि हमारे पास प्रत्याशी आए, हमारी बात करें। यहाँ चूंकि नगर निगम के डेवलपमेंट के काम भी काफी कुछ चल रहे थे और थोड़ी वोटों से अपन पीछे रह गए, उसको इस चुनाव के साथ जोड़ना मुझे लगता है उचित नहीं होगा। हमारा विकास का मुद्दा पहले भी था, आज भी है, कल भी रहने वाला है। और जो लोग ये कहते हैं कि जनता ने उनको नकार दिया, वो मुझे लगता है कि गलत बोल रहे हैं। और अब लोकसभा के चुनाव में इसी सतना विधानसभा में मैं आपको बता रहा हूँ, मतदान अभी चल रहा है, ऐसा फोरकास्ट करना ठीक नहीं होगा। फिर भी मैं कहता हूँ कि विधानसभा के चुनाव से कहीं ज्यादा बड़ी मात्रा में इस बार जनता का वोट भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में आएगा। जब चुनाव परिणाम आया तो हमारे क्षेत्र के लोगों के मन में भी आया कि कहीं न कहीं चूक हो गई और नहीं तो Ganesh Singh को इसमें से चुनाव जिताना चाहिए था। प्रदेश में सरकार भाजपा की बनी और पहले थोड़ा सा यहाँ पर ऐसा नैरेटिव फैलाया गया कि कांग्रेस की सरकार आ रही है, कांग्रेस सरकार आ रही है, तो कुछ उस तरह से भी लोगों, चूंकि शहरी विधानसभा में स्वाभाविक है थोड़ा सा र्यूमर पर ज्यादा लोग भरोसा कर लेते हैं, लेकिन इस बार के चुनाव में ऐसा कुछ भी नहीं।
लेकिन सांसद जी, एक नैरेटिव तो इस बार भी चल रहा है, आपकी बार 400 पार जो दावा कर रही है आपकी पार्टी, तो आपको नहीं लगता अगर कांग्रेस का वो नैरेटिव था तो ये भी तो bjp का नैरेटिव ही है अभी?
ये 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 देखिए,
या फिर आप जब सुबह से क्षेत्र में घूम भी रहे हैं तो क्या लग रहा है आपको, जो मोदी की गारंटी है, जो बार बार आप लोग शब्द यूज कर रहे हैं, क्या उसका कुछ असर यहाँ दिख रहा है satna में?
हंड्रेड परसेंट। देखिए, ये अब जनता का इशू बन गया है, अब की बार चार सौ पार। मैं जहां जहां जाता हूं जनता ही कहती है अब की बार चार सौ पार। अभी एक दिन की घटना बता रहा हूं मैं, अभी परसों की बात है, अपने रैगांव विधानसभा क्षेत्र के एक भैंसवार गांव गया, मैं निकल रहा था पब्लिक मीटिंग करके जाए तो पंद्रह बीस महिलाएं आ रही थी। मैं दो मिनट गाड़ी रोका, उनको प्रणाम किया तो एक महिला बोलती है, हम मोदी परिवार हैं, चिंता मत करो, वोट आपको करेंगे। इससे क्या संदेश गया? इसी तरह से मैं एक अस्सी साल की बूढ़ी माँ से आदिवासी जनजाति की, उससे पूछा तो बोला मोदी ने मुझे ये दिया है, मोदी मोदी ने दिया। मैंने कहा वोट किसको करेंगे? मोदी को करेंगे। तो आज की तारीख में जो मोदी जी की गारंटी है वो तो गरीब आदमी तक पहुंच गई और गरीब आदमी को लग रहा है कि अब हमारे सारी समस्याओं का हल हो जाएगा। बड़ी संख्या में एक पंचायत में अस्सी से नब्बे प्रतिशत परिवारों को हमने भारत सरकार की और राज्य सरकार की योजनाओं को सीधा जोड़ने का काम किया है। अगर कोई मिडिल पॉपुलेशन के अगर कोई पंचायत आप देखेंगे तो चालीस से पचास लाख रुपए महीने कैश उनके खातों में पैसा पहुंच रहा है। ऐसा पहले कभी हुआ नहीं है। अब गरीब आदमी का विश्वास इसीलिए मोदी जी के साथ जुड़ गया कि हमें नहीं मिला हमें मिल जाएगा। इसलिए अब वो चाहे कितना भी कोई नैरेटिव फैला दे, लेकिन मोदी जी की पैठ तो बहुत आम आदमी तक पहुंच चुकी है, विश्वास पूरा उनके साथ जुड़ा हुआ है।
लेकिन क्या वजह है कि अगर पैठ इतनी गहरी है तो पहले चरण के मतदान में बेहद कम प्रतिशत रहा पोलिंग का, और इस बार भी अभी अगर सुबह नौ बजे तक की बात करें, हालांकि ये बहुत जल्दबाजी होगा इस चरण का कहना, लेकिन पहले चरण ने तो चिंतित किया ही है मोदी जी को, प्रधानमंत्री को और bjp के कई नेताओं।
ये, ये कैसे आकलन कर सकते हैं कि मतदान कम हुआ तो bjp के खिलाफ गया? मैं नहीं मानता इस बात को। ये तो निराशावादी जो लोग हैं वो वोट डालने नहीं गए और वो सब जो गठबंधन बना इंडी गठबंधन उनके लोग हैं। हमारे bjp के लोग सब वोट डालने गए और पूरी ताकत के साथ गए और दूसरे चरण में तो और भयंकर स्थिति में जा रहे हैं वोट डालने। उस समय पर थोड़ा सा कटाई वटाई का काम चल रहा था, इस वजह से थोड़ा कम हुआ होगा। अब ये दोनों शादी ब्याह भी है, कटाई भी अब लगभग खत्म हो गई है, शादी भी लगभग खत्म है, आज के बाद अब उसमें भी नहीं है। लेकिन इस बार मतदान पहले चरण से ज्यादा हो गया, मुझे पूरा विश्वास है।
एक अंतिम सवाल जो शायद बहुत कम लोगों को यहाँ मालूम होगा, जब विधानसभा के चुनाव चल रहे थे तो आपको लेकर के bjp संगठन की योजना कुछ और थी, नतीजे आपके पक्ष में नहीं आए तो वो योजना क्रियान्वित भी नहीं हो पाई। इस बार क्योंकि आप चार बार के सांसद हैं, पांचवी बार अगर जीत जाते हैं तो ऐसी बातें हो रही हैं कि आप केंद्र में मंत्री भी बन सकते हैं, इस जिम्मेदारी के लिए आप तैयार हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी हर कार्यकर्ता की भूमिका समय समय पर तय करती है। मैं एक कार्यकर्ता हूं, जो भी जिम्मेवारी तय करेगी पार्टी वो मुझे निभाना है। बाकी विषय मेरा नहीं है, मेरे नेतृत्व का है, उनको तय करना है।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। ये थे satna से सांसद Ganesh Singh, जो उम्मीदवार भी है भारतीय जनता पार्टी के और अपनी जीत को लेकर पूरी तरीके से आश्वस्त है। रवीश पाल सिंह, satna.